डियर स्टूडेंट, मैं विद्यासागर और आप देख रहे हैं vsk vidyasagar singh का channel. तो देखिए ये वीडियो है आप लोग को क्लास 10वीं के हिंदी के भाग दो गोधूलि, पाठ है पाँच नागरी लिपि। पांच पाठ का नाम जो है आप लोग को नागरी लिपि। नागरी लिपि से पहले हम लोग चार पाठ के क्वेश्चन, ओहो हो, चलो फिर से पढ़ लेते हैं। डियर स्टूडेंट, मैं विद्यासागर और आप देख रहे हैं vsk vidyasagar singh का channel. तो देखिए ये वीडियो है आप लोग को क्लास 10वीं के हिंदी भाग दो गोधूलि। गोधूलि के जो पाठ है पाँच, जिसका नाम है नागरी लिपि। इससे पहले हम लोग चार पाठ देख चुके थे, जान चुके थे और उसमें से जो भी ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव प्रश्न बनने वाले थे वो सब चीज़ हम लोग जान चुके हैं। बस आप लोग क्वेश्चन आंसर कर लीजिएगा, किसी को भी कोई दिक्कत नहीं होगा। अगर आप लोग वीडियो को नहीं देखे होंगे तो वो वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, नहीं तो एक playlist बना दी है जिसके मदद से आप लोग पूरा का पूरा वीडियो लाइन बाय लाइन देख सकते हैं। तो चलिए आप लोग को ये पांच पाठ के नागरी लिपि जिनके लेखक हैं गुणाकर मुले, इस पाठ को पूरा पूरा जानेंगे, पूरा समझेंगे क्या है इसमें। तो आप लोग देखिएगा वीडियो को अंत तक। चलिए आप लोग को वीडियो शुरू करते हैं, यानी ये पाठ शुरू करते हैं जिनके लेखक हैं गुणाकर मुले। नागरी लिपि के लेखक हैं गुणाकर मुले। तो देखिए गुणाकर मुले का जन्म 1935, हालांकि अगर एग्जैक्ट डेट का बात कीजिएगा शायद यहाँ पे लिखा गया है तीन जनवरी, तीन जनवरी 1935 ईस्वी में महाराष्ट्र के अमरावती जिले के एक गांव में हुआ था। अगर एनसीईआरटी बुक देखिएगा तो आप लोगों को सिर्फ सिर्फ मतलब दिनांक को नहीं दिया है, 1935 ईस्वी दिया है। महाराष्ट्र के अमरावती जिले में, अमरावती जिले के गांव में हुआ था। उनकी प्रारंभिक शिक्षा दीक्षा ग्रामीण परिवेश में हुई, माने गांव में हुआ। जो प्रारंभिक शिक्षा था पढ़े ये गांव में। शिक्षा की भाषा मराठी थी, माने मराठी मामूली से बात है, महाराष्ट्र में रह रहे हैं तो मराठी भाषा जानेंगे, तो मराठी भाषा से ये शिक्षा ग्रहण किए। इन्होंने मिडिल स्तर तक मराठी पढ़ाई की, यहाँ भी हो गया की होगा। फिर वे वर्धा चले गए और वहाँ उन्होंने दो वर्ष तक नौकरी की। साथ ही अंग्रेजी व हिंदी के अध्यापक अध्ययन किया। फिर इलाहाबाद आकर इन्होंने गणित विषय में मैट्रिक से लेकर एमए तक की पढ़ाई की। सन 2009 में मुले जी का निधन हो गया। 2009 में निधन हुआ था। एग्जैक्ट डेट का बात कीजिएगा तो शायद 18 या 16 अक्टूबर है, यहाँ पे दिख नहीं रहा, बहुत छोटा है, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे ये गुणाकर मुले जी हैं, जो कि इनका निधन जो हुआ है फिलहाल 2009 में हुआ है, यानी आप लोग के जन्म लेने के बाद ही इनका निधन हुआ है।
देखिए, गुणाकर मुले के अध्ययन एवं कार्य का क्षेत्र बड़ा ही व्यापक है। इन्होंने गणित, खगोल विज्ञान, अंतरिक्ष विज्ञान, विज्ञान का इतिहास, पूरा लिपि शास्त्र और प्राचीन भारत का इतिहास व संस्कृति जैसे विषयों पे खूब लिखा है। इनका जो क्षेत्र है, कार्य क्षेत्र बहुत ही बड़ा है। ये बहुत भागों में प्रचलित हुए हैं, जैसे गणित में, खगोल विज्ञान में, अंतरिक्ष विज्ञान में, विज्ञान एवं इतिहास में, लिपि, पूरा लिपि शास्त्र में, प्राचीन भारत के इतिहास में, पुराना पुराना इतिहास को ये जानकारी प्राप्त किए हैं और बताते भी हैं इस पाठ में, तो आप लोग जानेंगे। पिछले 25 वर्षों में मुख्यतः इन्हीं विषयों से संबंधित इनके 2500 से अधिक लेखों तथा 30 पुस्तकों का प्रकाशन हो चुका है। 2500 लेख, 2500 से अधिक लेखों का प्रकाशन हुआ है और 30 पुस्तक प्रकाशन हो चुका है। उनकी प्रमुख कृतियों के नाम अक्षरों की कहानी, जैसे मान लीजिए कोई भी लेख लिखता है या कोई भी अपना प्रकाशन किया, लिखा, तो उनमें से क्या है, माने जो फेमस फेमस है, प्रमुख है, वो है अक्षरों की कहानी। हाँ, ऐसे देता है ऑब्जेक्टिव में आप लोगों को प्रश्न दे सकता है कि अक्षरों की कहानी किसकी रचना है, तो चार गो लेखक का नाम दे देगा, उनमें से गुणाकर मुले भी रहेगा एगो, तो गुणाकर मुले ले कर लीजिएगा। तो क्योंकि इनकी माने फेमस है, फेमस है तो उसको याद करना जरूरी है, जानना जरूरी है। अक्षरों की कहानी, भारत इतिहास और संस्कृति, माने भारत के इतिहास और संस्कृति के बारे में बताए हैं, ये रचना के नाम भी दिए हैं। प्राचीन भारत के महान वैज्ञानिक, आधुनिक भारत के महान वैज्ञानिक मेंडलीफ, महान वैज्ञानिक सौरमंडल, सूर्य, नक्षत्र लोक, भारतीय लिपियों की कहानी, भारतीय लिपियों की कहानी। अभी इसमें जानेंगे ना, लिपि का ही इतिहास जानेंगे, जो नागरी लिपि है, लिपि का ही इतिहास जानेंगे। अब लिपि क्या होता है आप लोग कहिएगा, तो जैसे मान लीजिए ये चीज़ हम पढ़ रहे हैं ना, तो एक प्रकार से लिखने का तरीका ना है। जैसे मान लीजिए ये हिंदी में लिखा गया हिंदी है, ठीक है, हिंदी है। अब ये हिंदी है तो हिंदी भी लिखने का लिपि होता है, अलग अलग लिपियों में लिख सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम लिख रहे हैं आम, ठीक, तो आम लिख रहे हैं तो अगर चीनी व्यक्ति, माने चीन में जो रहने वाला चीनी भाषा जानता है, उससे कहा जाए आम लिखो तो वो भी अपना भाषा में आम लिख देगा। हिंदी है लेकिन लिखने का उसका भाषा हो गया अपना चीनी, वो लोग अपना हो गया जो भी लिखे। इंग्लिश में कोई लिखे तो जैसे मैंगो जो हो गया अंग्रेजी भाषा हो गया, ठीक, सीधा सा बात, अंग्रेजी भाषा हो गया। लेकिन आम क्या है, हिंदी है, आम हिंदी है, लेकिन अंग्रेजी में भी आम लिख दीजिएगा। जैसे लिखिएगा डबल ए और एम, जैसे व्हाट्सएप पे आप लोग चैटिंग करते हैं ना तो हिंदी ही लिखते हैं, लेकिन आप लोग का लिपि जो होता है वो रोमन हो जाता है, लिपि बदलता है केवल। आप लोग इंग्लिश नहीं बोल रहे हैं व्हाट्सएप पे ज़्यादातर चैटिंग देखा जाए भारत के बिहार के लोगों को तो हिंदी में ही बात कर रहे हैं, तुम क्या कर रहा है, खा रहा है कि नहीं, पी रहा है कि नहीं। जैसे तुम लिखना तो टी ओ यू लिख दिया, T U T U M तुम हो गया, क्या तो के वाई ए, तो ये तुम क्या कर रहे हो, तो ये एक प्रकार का क्या है, हिंदी ही है, बस उसका लिपि आप लोग व्हाट्सएप पे दूसरा लिख देते हैं, लेकिन ये हिंदी ही है, लेकिन इसका लिपि जो है नागरी या देवनागरी लिपि कह सकते हैं। तो आगे इसी लिपि के इतिहास के बारे में जानेंगे। तो ये लिपि के इतिहास या कहानी, भारतीय लिपियों की कहानी बताए हुए हैं जो कि इसमें जानने वाले हैं। अंतरिक्ष यात्रा, ब्रह्मांड परिचय, भारतीय विज्ञान की कहानी आदि गुणाकर मुले की एक पुस्तक है, गुणाकर मुले की एक पुस्तक है। अक्षर तथा अक्षर कथा, इस पुस्तक में इन्होंने संसार की प्रायः सभी प्रमुख पुरालिपियों की विस्तृत जानकारी दी है। तो इसमें एक पुस्तक में गुणाकर मुले के, इसमें जो संसार की सभी प्रमुख प्रमुख लिपियां हैं वो लिपि के बारे में इसमें बताए हैं, जो मेन मेन प्रमुख प्रमुख है। प्रमुख है तो आप लोग भी जानते होंगे लिपि के बारे में, थोड़ा बहुत जानकारी आप लोग को पहले से है ही। प्रस्तुत निबंध, ये निबंध आप लोगों को पढ़ने के लिए मिलेगा। जो नागरी लिपि है एक प्रकार का क्या है, निबंध है। तो प्रस्तुत निबंध, जो हम प्रस्तुत करने वाले निबंध उसमें क्या है, तो प्रस्तुत निबंध गुणाकर मुले की पुस्तक भारतीय लिपियों की कहानी, ये एक प्रकार के पुस्तक है। अब पुस्तक का मतलब होता है कम से कम उसकी मोटाई मान लीजिए इतना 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 या इतना भी हो सकता है। तो एगो ये पुस्तक है। अब पुस्तक में से हम लोग मात्र चार पांच पेज में जानने वाले हैं, माने कहिए ना तो ये एक प्रकार का निबंध है जो कि एक पुस्तक से लिया गया है। अब पुस्तक का नाम है भारतीय लिपियों की कहानी। वो पुस्तक हो गया। पुस्तक में से हम तीन चार पाना का या तीन चार पेज कहिए एक निबंध जानने वाले हैं। ये पुस्तक बहुत बड़ा होगा और उसमें संसार के जितने भी प्रमुख लिपियां हैं वो सब के बारे में पूरा गहराई से बताए हैं गुणाकर मुले जी। तो खैर हम लोग इस जो पाठ में दिया गया है और जितना क्वेश्चन बनेगा इसी से बनेगा और कहीं से नहीं बनेगा। जो निबंध है आप लोग निबंधे से बनेगा, इस पाठ से जितना भी क्वेश्चन बनेगा तो, तो आप लोग को हम सब चीज़ बताएंगे ही, लाइन में लाइन बताएंगे, तो एक भी लाइन छोड़ेंगे नहीं, तो आप लोग को दिक्कत ही नहीं होने वाला है। चलिए यहाँ पे देखिए, तो ये पुस्तक है भारतीय लिपियों की कहानी से लिया गया है ये निबंध। इसमें हिंदी की अपनी लिपि नागरी या देवनागरी के ऐतिहासिक विकास का रूपरेखा स्पष्ट की गई है। यहाँ अच्छा, यहाँ पे जान लीजिए तो हम लोग को जो हिंदी है, हम लोग का जो अभी भी हम लोग पढ़ रहे हैं तो हिंदी पढ़ रहे हैं, तो हम लोग का जो हिंदी है तो हिंदी का अपनी लिपि है नागरी या देवनागरी लिपि। तो इसी के इतिहास के विकास जो है, माने विकास मतलब कोई भी चीज़ एक एकाएक तो नहीं आ गया होगा, उसका निरंतर विकास होते गया, विकास होते गया, विकास होते गया, तब ना धीरे धीरे कोई भाषा बना होगा।
विकास की रूपरेखा स्पष्ट है, वही हम लोग जानने वाले हैं। यहाँ हमारी लिपि की प्राचीनता, प्राचीनता माने जो पुराना है, कितना पुराना है, कैसा है, वो सब जानेंगे। प्राचीनता, व्यापकता और शाखा विस्तार का प्रवाहपूर्ण शैली में प्रमाणिक आख्यान प्रस्तुत किया गया है। तकनीकी बारीकियों और विवरणों से बचते हुए लेखक ने निबंध को बोझिल नहीं होने दिया है। अब तकनीकी बारीकियां और विवरण से बचते हुए, विवरण माने गहराई से बचते हुए, ज़्यादा गहराई में डीपली नहीं जाएंगे हम लोग, ज़्यादा गहराई में नहीं जाएंगे, नहीं तो फिर ये पुस्तक ही पढ़ना पड़ेगा भारतीय लिपियों की कहानी। तो इसलिए हम लोग बहुत शॉर्टकट तरीका से जान जाएंगे पूरा इतिहास भी। बचते हुए लेखक ने निबंध को बोझिल नहीं किए होने दिया है तथा सादगी और सहजता के साथ जरूरी ऐतिहासिक जानकारियां देते हुए, कौन जानकारी, ऐतिहासिक जानकारी, और वो भी कौन सी, जरूरी ऐतिहासिक, जो जरूरी है इतिहास को जानना वो है जरूरी की ऐतिहासिक जानकारियां देते हुए लिपि के बारे में हमारे भीतर आगे की जिज्ञासाएं जगाने की कोशिश की है। इससे जानने से हम लोग को जिज्ञासा जगेगा। एक प्रकार का ये टेलर हो गया, जैसे फिल्म का कोई टेलर रिलीज होता है तो टेलर देख लिए तो आपको टेलर अगर पसंद आ गया तो लोग फिल्म देखने के लिए आकर्षित होता है। तो वही ये जिज्ञासा जता दिखाने के लिए, जगाने के लिए हम लोगों के ये निबंध है। अगर हम लोग इसके इतिहास के बारे में जानकारी अगर प्राप्त करेंगे विवरण के साथ, तो हम लोग को पुस्तक पढ़ना पड़ेगा। कौन, भारतीय लिपियों की कहानी पढ़ना पड़ेगा, तब पूरा एकदम गहराई से उसमें पुस्तक में बताया गया। तो ये आप लोग को छोटा सा निबंध जानते हैं। यहाँ से हम लोग का जो निबंध है नागरी लिपि का, यहाँ से स्टार्ट होता है। पाठ का नाम भी है हम लोग का नागरी लिपि। जिस लिपि में हम यह यह लेख छपा है, माने जो इसे लिखा गया है, जो ये लिखा गया है उसे हम नागरी या देवनागरी लिपि कहते हैं। नागरी या देवनागरी लिपि। जैसे आप लोगों को अगर जैसे आज से कुछ वर्ष पहले बिहार बोर्ड का एग्जाम देते हैं अगर आप लोग, तो आप लोगों को एग्जाम में भरने के लिए आता था कि आप लोगों का लिपि क्या है, माने किस में लिखेंगे, लिपि क्या है। हिंदी में लिखिएगा, माने हिंदी में लिखिएगा तो आप लोग लिख दीजिएगा देवनागरी लिपि। अगर आप लोगों को इंग्लिश में लिखना है तो रोमन लिपि लिखिएगा। तो जो भी लिपि है आप लोगों को लिपि लिखना लिखना पड़ता था, उस भाषा के लिपि क्या है। तो कुछ भाषा जो फेमस भाषाएं हैं उसके लिपि भी देखेंगे, आप लोगों को याद भी हो जाएगा सुनते सुनते जानते जानते। करीब दो सदी, सदी माने सौ बरस, आ दो सदी है तो दो सौ बरस, दो सदी पहले पहली बार इस लिपि के टाइप बने। टाइप माने इसे छपा, ये छपा।
टाइप बने और इसमें पुस्तकें छपने लगी, इसलिए इसके अक्षरों में स्थिरता आ गई। स्थिरता मतलब इसे रुक गई, ज़्यादा विकास नहीं हुआ। अब मान लीजिए सब लोग जान गया कि ये ना है, ये ग है, ये री है, तो अब इसमें विकास नहीं किया जाएगा। ये नहीं कि लोग जान गए इसको न है तो न है, इसको जान गया ल है तो ल है, सीधा बात। अब बदला नहीं। हाँ, शुरू में एकदम शुरुआत में जब ऋषि मुनि लोग वर्ण का रचना कर रहे थे तो इसे अगर वो लोग इसे क लिखते हैं और क लिखने के बाद कहते ये न है तो हम लोग न ही कहते। शुरुआत में जो कह दिया कह दिया। अब तो वर्ण वर्णमाला बन चुका है जो कि व्यवस्थित रूप से हम लोग जानना है, एकदम लाइन बाई लाइन जानना है कौन क्या है। नहीं तो कौन नहीं कह देगा ना हम इसको म कहेंगे, तो आप लोग कहेगा हम इसको च कहेंगे, च, तो अपना मन से नहीं हो सकता है, उसको व्यवस्थित बना दिया गया है। इसमें टाइप जब बन गया, लिपि का जब टाइप बना दो सदी पहले, तो उसमें क्या आ गई, स्थिरता आ गई, माने ज़्यादा बदला नहीं, स्थिर हो गया। अब हिंदी तथा इसकी विविध बोलियां देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। हमारे पड़ोसी देश नेपाल की नेपाली, खसकरा व नेवारी भाषाएं भी इसी लिपि में लिखी जाती है। नेपाल की नेपाली जो भाषा है, नेपाली को खसकरा भाषा भी बोला जाता है, खसकरा व नेवारी भाषाएं, नेवारी भाषाएं भी कहा जाता है। तो इसको लिखा जाता है तो नागरी लिपि में ही लिखा जाता है। किस लिपि में? तो नागरी लिपि माने इसी लिपि में, मतलब देवनागरी कहिए या नागरी कहिए। मराठी भाषा की लिपि देवनागरी है। मराठी भाषा का भी जो लिपि है देवनागरी है। मराठी भाषा माने मराठी भाषा से ही ये माने पढ़ाई किए हैं, अध्ययन किए हैं। ए, कौन? तो गुणाकर मुले। मराठी में सिर्फ एक अतिरिक्त ये ह है, अक्षर है। हमने देखा है कि प्राचीन काल में संस्कृत व प्राकृत भाषाओं में यह ध्वनि थी और इसके लिए अनेक अभिलेखों में अक्षर मिलता है। ये सब नागरी लिपि जैसे आप लोग देख रहे हैं ना, यहाँ पे मान लीजिए न स द, यहाँ पे हिंदी लिपि भाषा जो भी है, ये सब ये सब का सब एक समूह मिला के कहिए ना, जितना भी आप लिखे हुए हैं, चाहे दिख रहा है आप लोगों को अ आ ज म च ख ध जो भी दिख रहा है आप लोगों को, ये सब के सब देवनागरी लिपि में लिखा गया है। एक लिपि में लिखा गया है जिसका नाम है देवनागरी लिपि। आगे देखते हैं देवनागरी लिपि के बारे में एक और महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि संसार में जहां भी संस्कृत प्राकृत की पुस्तकें प्रकाशित होती है वे प्रायः देवनागरी लिपि में ही छपती है। संसार में जितने संस्कृत भाषा की मैंने जानना है आप लोगों को, संस्कृत भाषा अगर लिखा जाता है चाहे छपता है पुस्तक तो वो देवनागरी लिपि में ही रहता है। मान जिसे ये लिखा गया है ना उसी तरह से लिखा जाता है। वैसे विदेशों में के कुछ पंडित और उनका अनुकरण करते हुए कुछ भारतीय पंडित भी ऊपर नीचे कुछ चिन्ह जोड़ते हुए रोमन अक्षरों में भी संस्कृत प्राकृत के उदाहरण एवं ग्रंथ छपवाते हैं। उदाहरण है गुजराती लिपि देवनागरी से अधिक भिन्न नहीं है। गुजराती लिपि है एक लिपि जो है गुजराती लिपि है, तो गुजराती लिपि देवनागरी लिपि से अधिक भिन्न माने अलग नहीं है, मतलब एक जैसा ही है। बांग्ला लिपि प्राचीन नागरी लिपि की पुत्री नहीं तो बहन अवश्य है। हाँ ये कहा जाएगा इसे नागरी लिपि के बहन किसे कहा गया है, तो बांग्ला लिपि को। किसको? हाँ माने बांग्ला लिपि जो है नागरी लिपि की पुत्री नहीं है तो बहन जरूर है, ऐसे कह सकते हैं। हाँ दक्षिण भारत की लिपियां वर्तमान नागरी से काफी भिन्न है। दक्षिण भारत की जो लिपियां हैं साउथ इंडियन के, साउथ की तरफ की जो लिपि है वो माने ना ये देवनागरी लिपि से काफ़ी भिन्न है। उन लोग का लिखा गया आप लोग को दिखाएंगे, बहुत भाषा मतलब अलग अलग लोग लिखता है, माने हम लोग नहीं पढ़ पाएंगे। संस्कृत वाला पढ़ पाते हैं कि नहीं आसानी से? आसानी से पढ़ लेते हैं क्योंकि लिपि हम लोग का लिखा गया है तो अ आ च ख म जो भी है हम लोग को दिखने के लिए देखने के मिलेगा तो पढ़ लेंगे। लेकिन साउथ भारत की तमिल कन्नड़ है मलयालम है हम लोग को पढ़ने ही नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? तो क्योंकि उसका लिपि अलग है। अगर लिपि हम लोग का रहे तो कितना भी बड़ा रहे छोटा रहे तो पढ़ ही लेंगे हम लोग। तो ये दक्षिण भारत की जो लिपियां हैं वर्तमान नागरी लिपि से क्या है, काफी भिन्न दिखाई देती है। लेकिन यह तथ्य हमें सदैव स्मरण रखना चाहिए, स्मरण में याद रखना चाहिए कि आज कुछ भिन्न सी दिखाई देने वाली दक्षिण भारत की ये लिपियां तमिल, मलयालम और तेलुगु, कन्नड़ भी नागरी की तरह प्राचीन ब्राह्मणी ब्राह्मी से ही विकसित हुआ है। तो देखिए ब्राह्मी लिपि, ब्राह्मी लिपि, ब्राह्मी लिपि से ही जन्म लिया है देवनागरी लिपि, तमिल, मलयालम, तेलुगु, कन्नड़, ये सब जो है ब्राह्मी लिपि से ही विकसित हुआ है या जन्म लिया है, ऐसे कहा जाता है। आप लोग को ऑब्जेक्टिव में प्रश्न भी देता है ये। अभी कुछ समय पहले तक दक्षिण भारत में पोथियां, पोथी मतलब इसे हम लोग जैसे ज़्यादातर अगर देखा जाए तो जो पंडित लोग पंडित जी लेके चलते हैं तो पोथी पतरा लोग बोलता है पोथी, उसको पोथियां लिखने के लिए नागरी लिपि का व्यवहार होता था। दरअसल नागरी लिपि के आरंभिक लेख हमें दक्षिण भारत से ही मिले हैं, दक्षिण भारत से मिले हैं, बात समझो। दक्षिण भारत से पोथी लिखने का जो है आरंभ शुरुआत में आरंभिक लेख दक्षिण भारत से मिला है पोथी का। तो दक्षिण भारत में पोथी मिला है, आप पोथी लिखा जाता है नागरी लिपि में, मतलब दक्षिण भारत में भी नागरी लिपि था।
तो दक्षिण भारत में भी मतलब स्पष्ट है कि नागरी लिपि था। दक्षिण भारत की यह नागरी लिपि नांदी नागरी कहलाती थी, यही देवनागरी लिपि था, लेकिन उधर जो दक्षिण भारत में क्या कहलाती थी? नंदी नगरी, नंदी नगरी कहलाती थी। कोंकण के शिलाहार, मान्यखेट के राष्ट्रकूट, देवगिरी के यादव तथा विजयनगर के शासकों के लेख नंदी नागरी लिपि में है। पहले पहल विजयनगर के राजाओं के लेखों की लिपियों को ही नंदी नगरी नाम दिया गया। तो सबसे पहले आप लोग पहले पहल देखेंगे विजयनगर, विजयनगर के जो राजा है उनके लेख के जो लिपि है उसी को हम लोग नंदी नगरी के नाम दिया गया। नंदी नगरी कहाँ के? तो विजयनगर के राजाओं के लेख, विजयनगर के राजाओं के लेख माने उन लोग के राजा के जो लेख था उसी को नंदी नगरी दिया गया। और नंदी नगरी जो है एक बार क्या है, नागरी लिपि को ही कहा जाता है साउथ में, मतलब दक्षिण भारत में। हाँ, ऐसे पूछ देगा प्रश्न आप लोग से कि नागरी लिपि को या देवनागरी लिपि को दक्षिण भारत में किस नामों से जाना जाता है? हाँ, नंदी नागरी। यहाँ पे आगे देखते हैं, ये आप लोग को जैसे पत्रा है या ताम्रपत्र है, आगे देखते हैं। यहाँ पे देखिए, दक्षिण भारत में तमिल, मलयालम और तेलुगु, कन्नड़ की लिपियां का स्वतंत्र विकास हो चुका हो रहा था। फिर भी दक्षिण भारत में अनेक शासकों ने नागरी लिपि का इस्तेमाल किया है। दक्षिण भारत में हम देख रहे थे तो जो तेलुगु कन्नड़ की लिपियां हैं, स्वतंत्र विकास हो रहा था, उस पर कोई रोक टोक नहीं था, वो अपना विकास हो रहा था, बढ़ रहा था, अलग बन रहा था एक तरह से। लेकिन वहाँ के जब शासक, शासक मतलब जो दक्षिण भारत के राजा लोग था, वो शासक ने क्या किया, नागरी लिपि में ही इस्तेमाल किया गया। वहाँ के ज़्यादातर देखा जाए ना, मतलब इस सिक्का उक्का भी, तो वो एक प्रकार का ये नागरी लिपि का ही इस्तेमाल किया गया सिक्का पे भी लिखने में। राजराज व राजेंद्र जैसे प्रतापी चोल राजाओं, ग्यारहवीं सदी के ये चोल राजाओं थे, के सिक्कों पर नागरी अक्षर देखने को मिलते हैं। अच्छा, सिक्का पे जैसे हम लोग का सिक्का है, मिलता है एक रुपया, तब रुपया जो लिखा रहता है हिंदी में लिखा रहता है, हिंदी मतलब उसका लिपि क्या है लिखने का, नागरी लिपि है। तो सिक्का पे भी नागरी लिपि रहता था उस जमाने के राजा, मैंने ग्यारहवीं सदी के राजा के पास भी सिक्कों पर क्या रहता था, नागरी अक्षर देखने को मिलते थे। बारहवीं सदी के केरल के शासकों के सिक्कों पर वीर के लस्य जैसे शब्द नागरी लिपि में अंकित हैं। तो यहाँ पे बारहवीं सदी के जो केरल के शासक हैं, केरल तो सीधा बात है साउथ भारत में ही है, तो केरल के जो शासक हैं उनके शीशा पर, सिक्के पे भी देखा जाए तो सिक्के पे देखा जाए तो लिखा जाता था वीर केरल केरलस्य, वीर केरलस्य लिखा जाता था, लेकिन वो लिखने के जो लिपि था वो नागरी लिपि ही था। ऐसा नहीं था तो वो लोग अपना भाषा में लिखा था, नहीं।
सुदूर दक्षिण से प्राप्त वरगुण का पलियम ताम्रपत्र नौवीं सदी नागरी लिपि में है। जो ये सुदूर दक्षिण से जो प्राप्त वरगुण का पलियम ताम्रपत्र प्राप्त हुआ था, वरगुण का पलियम ताम्रपत्र ये नौवीं सदी में हुआ था। कब? नौवीं सदी में। तो वो भी ताम्रपत्र लिखा गया था तो वो नागरी लिपि में ही था। ताम्रपत्र किस लिपि में था? नागरी लिपि में। श्रीलंका के पराक्रम बाहु, विजय बाहु, बारहवीं सदी आदि शासकों के सिक्कों पर भी नागरी लिपि देखने को मिलता है। तो माने कहने का मतलब साउथ में भले ही आज लिपियां अलग है, देवनागरी लिपि से भिन्न है, अलग ही लिखा जाता है, जिसे ये सब लिखा गया था हम लोग पढ़ भी नहीं पाएंगे। क्या है कि वो लोग तमिल तेलुगु लिखा गया है इस तरह से ग्रंथ था, मलयालम, मलयालम ऐसे लिखा जाता है। बताओ मलयालम हम लोग पढ़ भी नहीं सकते हैं, क्योंकि हम लोग ये लिपि से रूबरू ही नहीं, हम लोग जानते ही नहीं है ये लिपि कैसे लिखा गया है, क्या पढ़ाया जाता है। और हिंदी भी लिखा जाता होगा, हिंदी लिखता होगा ज़्यादातर, भारत में हिंदी चल रहा है तो हिंदी लिखेगा, लेकिन लिखेगा हिंदी लेकिन उसका लिखावट अलग रहेगा, लिपि अलग रहेगा लिखने का। जिसे हम कैसे बोले कि मान लीजिए आम लिखना है तो डबल ए आ एम लिख देंगे आम। खाना है तो मान लीजिए के एच ए एन ए खाना लिख देंगे, नहीं तो ऐसे लिखेंगे ऐसे अ, आ में पाई रहेगा आ म, ख में एगो पाई खा आ ना, इस तरह से देख सकते हैं। तो मान लीजिए आप लोग बात जो है एक ही है, भाषा भी एक ही है, आम खाना है वैसे लिखिए या वैसे लिखिए, लेकिन आप लोग लिखने का रूप अलग दे दिए, माने लिखित रूप, लिपि का मतलब होता है लिखित रूप क्या है उसका, लिखेंगे तो किस रूप में लिखेंगे, तो वही है देवनागरी लिपि। नहीं तो अगर ए बी सी डी उसमें उपयोग कर रहे हैं तो समझ लीजिए रोमन लिपि में लिख रहे हैं, लेकिन हिंदी ही लिख रहे हैं। ठीक, चलिए यहाँ पे देखिए सिंहलीज है, तमिल है, लैटिन है। साउथ भारत में सिंहलीज भी जानता है, ज़्यादातर सिंहली श्रीलंका में जानता है लोग, लेकिन साउथ भारत में भी कुछ लोग थोड़ा बहुत अल्पसंख्यक है लोग जानता है। तमिल देख लीजिए, तमिल कैसे लिखा जाता है। अब तमिल ही सब लिखा है, हम लोग को पता भी नहीं चल रहा है सब क्या लिखा है। लैटिन है ये सब, लैटिन मतलब सीधा बात है कि जैसे के ए का खा गा घा, अब पता नहीं ए ए लगाया है, क है कि खा है। वहां से यहाँ देख रहे हैं का है कि क है, इसका मतलब ही नहीं पता चल रहा है लैटिन से। रोमन से तो पता चल जाए के माने क होता है, अब के, के से शुरू हो रहा है कि का से शुरू हो रहा है, शायद ज़्यादातर देखा जाता है का खा है।
ये math नहीं है तो अपना मन से जुड़ जाएगा, इसमें लिखा ही गया होगा, हम लोग सही से पढ़ भी नहीं पाएंगे। लैटिन भाषा पढ़ा है, काहे ए बी सी डी देख के बोल दे रहा है। मान लो आम लिख दिया ए डबल ए एम आम, आ कोई हिंदी नहीं पढ़ा है तो कोई चीज मतलब कुछ नहीं पता चलेगा। हिंदी ना जानना चाहिए, उधर रूप लिख दिया खाली। लैटिन भाषा में हम लोग को रोमन जैसा लिखा है, लेकिन लैटिन में लिखा है तो के ए लगा दिया। का है कि खा है कि ख है कि क है पता नहीं चल रहा है। हाँ के लिए तो मान लो क हम लोग कहते हैं, जैसे हिंदी में हम लोग कहते हैं के से क, के एच ख, तो यहाँ पर के ए का कहते हैं, तो का खा गा ऐसे पढ़ेंगे। हो सकता है क ख ग होगा, ज़्यादातर क ख ग ना होता है कि का खा गा होता है। अब शायद ए लगाया होगा तो ए, अब हम लोग हम लैटिन भाषा तो जानते नहीं हैं, सीधा बात। यहाँ पे ग्रांथा है, मलयालम है ये। अब मलयालम हम लोगों को पता ही नहीं चला। साउथ की जब फिल्म देखते हैं तो ये सब भाषा जो बोर्ड वोर्ड होता है रोड पे लगा होता है, उस पर ऐसा ऐसा भाषा देखने के लिए मिलता है मलयालम। हम लोग को मलयालम पढ़ने ही नहीं आएगा, हम लोग सही से जान भी नहीं पाएंगे। वो तो कहो कि भारत में कम से कम इंग्लिश में भी लिखा जाएगा वहाँ पे, जैसे मलयालम में लिखा गया कोई गांव का नाम तो वहाँ इंग्लिश भी लिख देगा ताकि हम लोग पढ़ पाएंगे। नहीं तो डिजिटल युग है तो हम लोग मोबाइल से स्कैन करके भाषा जान सकते हैं, ये कौन सा गाँव है, ये कहाँ पहुँचे हैं, नहीं तो पता भी नहीं चलेगा। भाषा तो बोलता ही है अलग, उपयोग मैंने लिखे लिखा भी रहेगा, आप लोग देखिएगा भी, तो इस भाषा में मलयालम लिखा रहेगा तो आप लोगों को पता भी नहीं चलेगा। हाँ इंग्लिश है तो आप लोग को इंग्लिश आएगा तो कोई दिक्कत नहीं। सिंहलीज है ये, तमिल है, लैटिन है, यहाँ पे देखिए रहे हैं ता था। दूसरी ओर उत्तर भारत में अल्पकाल, अल्पकाल मतलब थोड़े समय के लिए के लिए इस्लामी शासक की नींव डालने वाले महमूद गजनवी ग्यारहवीं सदी पूर्वार्ध, माने पूर्वार्ध का मतलब होता है जिसे मान लीजिए बीसवीं शताब्दी में हम बात करते हैं अभी, तो 1950 से पहले, 1950 क्या है, बीसवीं शताब्दी है, तो 1950 से पहले पूर्वार्ध है और उसके बाद उत्तरार्ध है, माने 1950 से लेके 2000 के बीच में जो समय हुआ बीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध हो गया, माने उत्तरार्ध आधा से इधर, तो उत्तरार्ध आएगा पूर्वार्ध, माने ग्यारहवीं सदी के पूर्वार्ध, माने पूर्वार्ध में पचास वर्ष से पहले ही के लाहौर के टकसाल में ढाले गए चांदी के सिक्कों पर भी हम नागरी लिपि के शब्द देखते हैं। नागरी लिपि के शब्द देखते हैं। टकसाल का जो मैंने टकसाल में सिक्का ढाले गए हैं चांदी के, उस पर नागरी लिपि शब्द देखते हैं। इन सिक्कों पर हम एक तरफ कुफी लिपि में कलमा अंकित है तो दूसरी तरफ नागरी लिपि में अंकित है। एक तरफ कुफी लिपि है, कुफी लिपि में है और दूसरी तरफ नागरी लिपि है। तो एक तरह से कह सकते हैं कि पहले जमाने में जो भी था इस्लामी शासक भी अपना सिक्का बनवाता था, जैसे महमूद जो गजनवी बनवाया था तो उस पर भी नागरी लिपि था। तो नागरी लिपि का इतिहास आज नहीं, बहुत पुराना है। यहाँ पे अभी तो अभी और जानेगा, अभी तो नागरी लिपि के इतिहास जानना शुरू ही किए हैं।
नागरी लिपि अंकित है। अव्यक्त मेकम मुहम्मद अवतार नृपति महमूद, ये सिक्के एक हजार अट्ठाईस माने ग्यारहवीं सदी के पूर्वार्ध हो गया में शुरू किए गए थे। स्मरण रहे माने याद रहे कि लगभग इसी समय के दक्षिण के चोल राजाओं के सिक्कों पर भी नागरी लिपि लिखे हुए शब्द देखने को मिलते हैं। ये दक्षिण भारत के जो भी है चोल राजाओं के सिक्का, ये सब पे नागरी लिपि रहता था। नागरी लिपि मैंने कुछ ना कुछ नागरी लिपि दिखा लिखा रहता था, इसमें स्पष्ट नहीं दिख रहा है। ये तो जो सिक्का है आप लोग देख सकते हैं, राम और सीता का, राम सिया कहिए या राम सीता का जो है चित्र बना हुआ है। यहाँ पढ़ते हैं, महमूद गजनी के बाद के मुहम्मद गौरी, अलाउद्दीन खिलजी, शेरशाह आदि शासकों ने भी अपने सिक्कों पर नागरी शब्द खुदवाए हैं। शेरशाह मतलब सीधा सीधा हम लोग एकदम पास के इस्लामी राजा, जैसे शेरशाह का मकबरा है सासाराम में, जिसे मान लीजिए शेरशाह सूरी के जो किला था, माने एक तरह से महल कहिए या जिसमें वो रहता था, तो वो है रोहतासगढ़ का किला। आदि शासकों ने भी अपने सिक्के पे नागरी शब्द छपवाए हैं या खुदवाए हैं। बादशाह अकबर ने ऐसा सिक्का चलाया था जिस पर राम सीता का आकृति है। बादशाह अकबर, अकबर एक ऐसा सिक्का चलाया था जिसपे क्या है, राम सीता का आकृति है। और नागरी लिपि में रामसीय शब्द अंकित है। रामसीय, इसे ये अकबर द्वारा चलाया गया सिक्का है और नागरी लिपि में लिखा गया है रामसीय। रामसीय का अर्थ होता है राम और सीता, रामसीय। उत्तर भारत में, उत्तर भारत जैसे हम लोग की तरफ बिहार उत्तर भारत में आ गए थे, तो हम लोग तो बहुत ही उत्तर का अंतिम छोर पे हैं एकदम। अगर नेपाल के लिए देखा जाए तो अभी और उत्तर है तो उन लोग के लिए और है, लेकिन हम लोग बिहार के लिए अपने आप में एक प्रकार से अंतिम ही है। हम लोग के बाद एक देश आ जाता है नेपाल। थोड़ा सा बिहार के बाद जब हम लोग जाएंगे उधर तो और उत्तर मिलता है उत्तर भारत। तो उत्तर भारत में मेवाड़ के गुहिल, सांभर अजमेर के चौहान, कनौज के गाहड़वाल, कनौज के गाहड़वाल, ये सब क्या है, ये राजस्थान में है सब। कठियावाड़ गुजरात के सोलंकी, गुजरात के सोलंकी, आबू के परमार, जेजा कभू कभुक्ति माने बुंदेलखंड, अब कहा जाता है बुंदेलखंड, पहले ये नाम था जेजा कभुक्ति। बुंदेलखंड के चंदेल तथा त्रिपुरा के कलचुरी शासकों के लेख नागरी लिपि में ही हैं। लेख जो है नागरी लिपि में है, चाहे उनके लेख जिसे मान लीजिए उनके इतिहास या उनके द्वारा किया गया कर्मकांड जो भी मिलता था तो वो सब नागरी लिपि में है। उत्तर भारत की इस नागरी लिपि को हम देवनागरी के नाम से जानते हैं। उत्तर भारत की जो लिपि है नागरी लिपि, हम लोग देवनागरी लिपि के नाम से जानते हैं।
ये सब सिक्का है पुराने जमाने का। कुछ ऐसा ऐसा शब्द भी इसमें मिलता है जो कि नागरी लिपि का इतिहास बताता है। उपयुक्त जानकारी से स्पष्ट हो जाता है कि ईसा की आठवीं नौवीं सदी से नागरी लिपि का प्रचलन सारे देश में था। आठवीं नौवीं सदी में था जो सारे देश में प्रचलन था। कौन लिपि का? नागरी लिपि का। यह एक सर्वदेशिक लिपि है। सर्वदेशिक लिपि माने सभी देश के लिपि है, ये सभी देशों में ये लिपि है। मानते हैं कुछ लिपि भारत में अन्य लिपियां भी हैं, लेकिन नागरी लिपि सभी देशों में है, माने सर्वदेशिक लिपि कहा जाता है। आ, ये भी दे सकता है प्रश्न आप लोग को, सर्वदेशिक लिपि किसे कहा जाता है? नागरी लिपि, नागरी या देवनागरी दोनों दे सकता है। गुप्त काल की ब्राह्मी लिपि तथा बाद की सिद्धम लिपि के अक्षरों के सिरों पर छोटी आड़ी लकीरें या छोटे ठोस त्रिकोण है, लेकिन नागरी लिपि के मुख्य पहचान यह है कि, पहचान देखिए, नागरी लिपि के मुख्य पहचान यह है कि इसके अक्षरों के सिरों पर पूरी लकीरें बन जाती है। लकीर जिसे ये लकीर हो गया, ये वो जैसा लिखा गया आसानी, तो आसानी के ऊपर लकीर खींचा गया है, तो ये पहचान है एक तरह से, जिसे हम अभी दिखा रहे हैं आप लोगों को मलयालम में। जैसे देखिए मलयालम देख लीजिए यहाँ पे, अब मलयालम यहाँ पे हो गया। मलयालम में कोई लकीर खींचा गया है, माने ये नहीं ना तो इस वाले कैसे लकीर खींच दिया गया है, नहीं ना। हम लोग को अपना जो माने टकसाल जिसे लिखा गया है ये नागरी लिपि में है, ये सब का सब नागरी लिपि है। तो ये सब नागरी लिपि तो ऊपर में क्या खींचा जाता है, लकीर, हाँ लंबी लकीर, जितना बड़ा शब्द मान डालने वाला तो इतना बड़ा लकीर खींच देता है ऊपर में। ये पहचान है देवनागरी लिपि का। ये पहचान के नाम लेके चाहे पहचान बोल के बता के आप लोग से प्रश्न भी पूछ सकता है कि नागरी लिपि का पहचान क्या है, या ऐसे भी कह सकता है कि किसके अक्षरों में, किस लिपि के अक्षरों में पूरी लकीर खींची जाती है। नागरी लिपि पूरी लकीर बन जाती है और ये सिरे सिरो रेखाओं उतनी ही लंबी रहती है जितनी कि अक्षरों की चौड़ाई होती है। अक्षर की जितनी चौड़ाई होती है उतना ही लंबा ये सिरा होता है। जैसे यहाँ पे कुछ देते बस इतना ही, ये नहीं कि कुछ के लिए इतना खींच देंगे, नहीं, पूरा लंबा शब्द रहेगा तब ना लंबा खींचा जाएगा। जैसे नांदी नागरी है, नंदी नगरी है तो यहाँ लगे यहाँ तक खींचा गया। जितना बड़ा शब्द रहेगा उतना लंबा लकीर हम लोग खींचेंगे। जितनी अक्षरों की चौड़ाई होती है उतनी लकीर खींची जाती है। हाँ, कुछ लेखों के अक्षरों के सिरों पर अब भी कहीं कहीं त्रिकोण दिखाई देते हैं। दूसरी स्पष्ट विशेषता यह है कि इस प्राचीन नागरी के अक्षर आधुनिक नागरी से मिलते जुलते हैं और इन्हें आसानी से थोड़े अभ्यास के बाद पढ़ा जा सकता है। थोड़ा अभ्यास करने के बाद पढ़ा जा सकता है, ऐसा ऐसा शब्द मिलता है। कौन सा प्राचीन नागरी लिपि, जो पुराना नागरी लिपि है, थोड़ा सा पुराना नागरी लिपि जो है उससे हम लोग का लिपि जो है विकास कर गया। पुराना लिपि का, इस पुराना नागरी लिपि की बात की जाए ना तो लगभग लगभग संस्कृत को ही कहा जाता है। और संस्कृत में कुछ शब्द को लिखा जाता है, वो भी संस्कृत ऐसे ही लिखा जाता है, नहीं लिखा जाता है, उसमें भी तो पहचानने के लिए एक ही तो लकीर खींचा जाता है ऊपर में, हाँ नीचे ऊपर बिंदु दे दिया जाता है, और वो विकास करके एक, एक प्रकार हिंदी बन गया है। तो नागरी लिपि या देवनागरी लिपि किस लिपि से विकास हुआ है? तो ब्राह्मी लिपि से। और वही जो भाषा के आधार पर के संस्कृत एक तरह से संस्कृत से ही जन्म हुआ है हिंदी का, और संस्कृत से ही जन्म हुआ है भोजपुरी का। तो यहाँ पे देखते हैं, नागरी जैसे अक्षर कुछ पुराने लेखों में दिखाई देते हैं और पुरानी शैली के कुछ अक्षर नागरी लेखों में भी दिखाई देते हैं। यहाँ पे देखते हैं आगे, अब हमें यह देखना है कि इस नई लिपि को नागरी, देवनागरी या नंदी नागरी क्यों कहा जाता है। सही बात है, नागरी लिपि का ही नाम नागरी लिपि, देवनागरी और नंदी नगरी, ये सब नाम हो गया। तो ये सब क्यों कहा जाता है, आखिर कुछ तो वहाँ का प्रचलन होगा, विशेषता होगा। तो यहाँ पे देंगे नागरी नाम की उत्पत्ति तथा इसके, यहाँ पे इतिहास जान रहे हैं हम लोग, कोई छोटा मोटा बात नहीं जान रहे, इतिहास जान रहे हैं इसका, तो यह ध्यान से सुनिएगा। नागरी नाम का उत्पत्ति, नागरी नाम जो उत्पत्ति हो गया, नागरी नाम रखा गया, कैसे नाम रखा गया, तो नाम सुनिए। उत्पत्ति तथा इसके अर्थ के बारे में विद्वानों में बड़ा मतभेद है, विद्वान के बीच में मतभेद है, कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है, लेकिन इतिहास से तो जोड़ता ही है सब लोग। एक मत के अनुसार गुजरात के ना, नागर ब्राह्मणों ने पहले पहल इस लिपि का इस्तेमाल किया, इसलिए इसका नाम नागरी पड़ा। विद्वान लोग या कुछ मैंने गुजरात के नागर के मैंने जो ब्राह्मण लोग हैं, नागर ब्राह्मण लोग, तो गुजरात के नागर ब्राह्मण ने क्या कहा, पहले पहल यहाँ इस्तेमाल हुआ मेरे यहाँ, इसलिए हम लोग नागर से माने नागर ब्राह्मण लोग, ब्राह्मण के एक अलग जाति या कुछ भी गोत्र होता होगा, नागर ब्राह्मण, तो वो लोग अपने पास से कह रहा है कि पहले पहले यहाँ इस्तेमाल हुआ ये लिपि का, तो इसलिए हम लोग नाम रख दिए नागरी, नागर से नागरी रख दिए। इस मत को स्वीकार करने में अनेक अड़चने हैं, अड़चन है तो नहीं नहीं ये कोई अपना में जोड़ रहा है लोग, ये बात नहीं होगा। एक अन्य मत अनुसार बाकी नगर सिर्फ नगर है, बाकी नगर क्या है, नगर है। और बाकी ये जो मैंने मैंने अन्य मत कहा गया है, बाकी नगर नगर है, परंतु काशी देवनागरी है। काशी क्या है, काशी किस राज्य में है, उत्तर प्रदेश में है, देवनागरी है। तो बाकी सब नगर सिर्फ नगर है, लेकिन काशी है देवनागरी, माने देवों का नगरी काशी को कहता है। इसलिए काशी में प्रयुक्त लिपि का नाम देवनागरी पड़ा। स्पष्ट यह एक संकुचित मत है। संकुचित मत में सिकुड़ा हुआ मत है, थोड़े मोड़े लोग बोलते हैं। जिसे आज के आधार पे इसे भारत हो या बिहार भी लिया जाए स्पेशल, तो लोगों के बीच में जतियता का मत कैसे बना हुआ है? तो आदमी आदमी तो जतियता कर ही रहा है, भगवानों को जतियता में फेर दे रहा है। और मान लो शंकर जी के लोग जोड़ रहा है, अनेकों जातियाँ आ गई हमारा जाति से थे। शंकर जी की जाति के बारे में बताया ही नहीं गया है, पता है किसी को? लेकिन कुछ लोग कह रहा है हमारा जाति में है, कुछ लोग हमारा जाति में है, कुछ लोग हमारा जाति में है। भगवान भी लूट रहा है, लूटा जास, सीधा बात यही है। कुछ लोग तो लुटिए लिया है, जो बचा हुआ भगवान है उसको भी लूटने में रहा है। जाति से जोड़ के क्या काम मिलेगा उसको, बेसी आशीर्वाद मिलेगा ना ज्यादा। हाँ, मान ले आप अपन आदमी हो जी हन, अगर अपन जात के देवता हो जन तो चल देखो। अल्बेरूनी, अल्बेरूनी ने अपने ग्रंथ माने एक हजार तीस ईस्वी में लिखा है कि मालवा में नागर लिपि का इस्तेमाल होता है, अतः यह स्पष्ट है कि एक हजार के आसपास नागर या नागरी नाम अस्तित्व में आ चुका था। दरअसल यह शब्द और भी कुछ पहले अस्तित्व में आ चुका था। ये मैंने कहा गया है कि एक हजार तीस में एगो ग्रंथ छपा था अल्बेरूनी का, तो उस ग्रंथ में मालवा में नागरी लिपि इस्तेमाल किया गया है। कौची? नागरी लिपि। तो एक हजार तीस में जब ये ग्रंथ छपा था तो मैंने कहा जाता है एक हजार के आसपास में नागरी लिपि का अस्तित्व था, चाहे विकास हुआ चाहे उसी के आसपास मैंने प्रचलन चलता था। लेकिन सच्चाई बात है कि उससे भी पहले था, तभी ना सिक्का पे मिलता है, पुराने पुराने जमाने के सिक्का पे मिलता है नागरी लिपि। यही पे देख रहे हैं मालवा। मालवा एक नगर है, ये आता है मध्य प्रदेश में, एमपी में। उसके बाद यहाँ पे गुजरात है, यहाँ पे राजस्थान है, राजपूत स्टेट्स कहलाता है था। यहाँ पे जौनपुर है, ये तो पूरा इंडिया के लिए है। यहाँ विजयनगर है, ये सब बाद में जाके बट गया। ब्रह्मदेश है यहाँ पे, कंदेश है, कन्नौज या कंदेश ऐसे कुछ कंदेश लिखा गया है शायद, बहुत छोटा छोटा अक्षर है ना। गोंडवाना है यहाँ पे, बंगाल है यहाँ पे, ऊपर में कश्मीर है। तो यहाँ पे देखते हैं यही है अल्बेरूनी, रूनी, अल्बेरूनी।
इतना निश्चित है कि यह नागरी शब्द किसी नगर अर्थात बड़े शहर से संबंधित है। ये नागरी जो ये शहर है बड़ा शहर से संबंधित है, तभी तो इतना फेमस हुआ है। पदतादित्यकम नामक एक नाटक से जानकारी मिलती है कि पाटलिपुत्र, मन नाटक में भी एक उपयोग कर दिया गया है, तो पाटलिपुत्र माने पटना, और पटना का कहता है पाटलिपुत्र ने पटना को नगर कहते थे। यह हम यह भी जानते हैं कि स्थापत्य की उत्तर भारत की एक विशेष शैली को नागर शैली कहते हैं। जो विशेष शैली है उत्तर भारत की विशेष शैली, उसको क्या कहते हैं? नागर शैली। क्या कहते हैं? नागर शैली। अतः नागर या नागरी शब्द उत्तर भारत के किसी बड़े नगर से संबंध रखता है। उत्तर भारत के, वो भी पाटलिपुत्र, हम हमारा क्या हमारा हमारा पाटलिपुत्र, हमारा पटना। असंभव नहीं है कि यह बड़ा नगर प्राचीन पटना ही हो, माने ये असंभव नहीं कर सकते हैं एकदम पूरा, अगर फिक्स भी नहीं कर सकते हैं तो असंभव भी नहीं है, माने हो भी सकता है, होने के बहुत ही चांस है, आशा है कि यही हो सकता है। चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य का व्यक्तिगत नाम देव था। व्यक्तिगत नाम क्या था? विक्रमा विक्रमादित्य। अभी विक्रमादित्य वाला आप लोग कहानी नहीं देखे होंगे या सीरियल में नहीं देखे होंगे। जो राम जी है ना, राम रामायण में राम जी खेले हैं, सीता लक्ष्मण सब लोग, वो सब लोग विक्रमादित्य में है। वो सीरियल आया है, मैंने आया ही नहीं, बहुत पहले ही का है, रामायण के कुछ बाद का है कि विक्रमादित्य में वो सभी लोग हैं। तो विक्रमादित्य का व्यक्तिगत नाम, व्यक्तिगत नाम माने इसे मान लो कोई क्या मान लो मुकेश नाम है, प्रकाश नाम से फेमस हो गया, तो सब लोग प्रकाश प्रकाश कह रहा है सर्टिफिकेट पे या उसका असली नाम माने जो भी है, लेकिन प्रकाश नाम से फेमस हुआ तो लोग जानते थे। व्यक्तिगत या बोलचाल की भाषा में उसको माने नाम था देव, है ना, देव था। इसलिए गुप्तों की राजधानी पटना को देवनगर भी कहा जाता है। गुप्त के जो राजधानी है, गुप्तों की राजधानी क्या है? पटना। और पटना को देवनगर कहा जाता है। देवनगर माने किसका नगर? विक्रमादित्य के नगर। किसके नगर? विक्रमादित्य के नगर। लेकिन विक्रमादित्य को नगर कहा, सॉरी, विक्रमादित्य को देव कहा जाता है, तो इसलिए देव का नगर, देव का नगर मतलब देवनगर, देव का नगर मतलब देवनगर। देवनगर की लिपि होने से उत्तर भारत की प्रमुख लिपि को बाद में देवनागरी नाम दिया गया। देवनगर से उसके लिपि को जहाँ वो रहते थे विक्रमादित्य, आज जो लिपि चलवाए तो वहाँ लिपि को नाम दे दिया गया होगा देवनागरी लिपि। लेकिन यह सिर्फ एक मत हुआ, मत है माने एकदम स्पष्ट जानकारी नहीं है, एक मत है, विचार है, लोग मानता है कि ऐसा हो सकता है कि यहाँ से ही प्रचलन शुरू हो गया होगा। हम सब प्रमाण नहीं बता सकते, माने ये बोल रहे हैं, ये बोल रहे हैं कौन, गुणाकर मुले जी, कि हम सब प्रमाण नहीं बता सकते हैं कि यह देवनागरी लिपि देवनागरी नाम कैसे अस्तित्व में आया, देवनागरी जो नाम आया कैसे अस्तित्व में आया, ये फिक्स नहीं बता सकते हैं। ईसा की चौदहवीं पंद्रहवीं सदी के विजयनगर के शासकों ने अपने लेखों की लिपि को नंदी नगरी कहा। यहाँ पे थोड़ा सा गलती हो गया है, नांदी नगरी कहा। विजयनगर के राजाओं के लेख कन्नड़, तेलुगु और नागरी लिपि में मिलते हैं। जानकारी मिलती है कि विजयनगर के राजाओं के शासनकाल में ही पहले पहल वेदों वेदों को लिपिबद्ध किया गया। वेदों को लिपिबद्ध, लिपिबद्ध मतलब कोई लिपि में लिखा गया, लिखित रूप दे दिया। लिपि क्या होता है तो कोई भी शब्द को लिखित रूप देता है, लिपि लिखित रूप देता है। आप किस रूप में आप लिख रहे हैं वही लिपि होता है। यह वैदिक साहित्य निश्चय ही नागरी लिपि में लिखा गया होगा। विद्वानों का यह भी मत है कि वाकाटकों और राष्ट्रकूटों के समय के महाराष्ट्र के प्रसिद्ध नांदी नगर, आधुनिक नांदेड़, आधुनिक जो है नया अब नांदेड़ कहा जाता है, कि लिपि होने के कारण इसका नाम नंदी नगरी पड़ा। लेकिन हमें नामकरण के इस झंझट में आधुनिक अधिक नहीं पड़ना चाहिए। सही बात है, नामकरण में नाम कहाँ से आया, अधिक झंझट में उसका नहीं पड़ना चाहिए। यह किसी नगर विशेष की लिपि नहीं थी, क्योंकि ईसा की आठवीं ग्यारहवीं सदियों में हम नागरी लिपि को पूरे देश में व्याप्त देखते हैं। उस समय यह एक सर्वदेशिक लिपि थी। हम लोग नाम के पे झूठ-मूठ का पड़े हुए हैं, लेकिन ये जो लिपि है, लिपि के बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं झंझट में, लेकिन लिपि का जो प्रचलन है एक ग्यारहवीं सदी के आसपास ही था। मैंने कहने का मतलब ईसा की आठवीं से ग्यारहवीं सदी के आसपास नागरी लिपि मिलता है। हम लोग एक हजार के आसपास बहस कर रहे हैं तो यहाँ से नाम आया होगा, यहाँ से नाम आया होगा, यहाँ से नाम आया होगा। हो सकता है नाम बाद में उसका चेंज करके नागरी लिपि रख दिया गया होगा, उसको नाम को अलग पुकारा जाता होगा, लेकिन लिखित रूप या लिखने का यही कला आठवीं से ग्यारहवीं सदी में भी मिलता है। तो मैंने कहने का मतलब इधर मैंने इधर ही नहीं था। नाम भले कोई रख दिया नागरी लिपि या देवनागरी लिपि, नाम कहाँ से आया नाम के बारे में छोड़ दो, लेकिन इतिहास जो है इसका आठवीं सदी से ग्यारहवीं सदी में ही मैंने अस्तित्व में आ गया था। नागरी लिपि पूरे देश में मिल गया था और उस समय का ये सर्वदेशिक लिपि थी। यहाँ देखते हैं ये विजयनगर है, शायद पचास रुपए के सिक्का पे पहले वाला विजयनगर वाला ये दिखाया गया होगा दृश्य। नहीं चाका पहिया है, इसको कहा जाता है क्या, विजय रथ है या कुछ अन्य नामों से जानता है। रथ है एक प्रकार का विजयनगर का, ये विजयनगर है।
देश भर के नागरी लिपि के बहुत सारे लेख मिले हैं। इस नागरी लिपि के उदय के साथ भारतीय इतिहास और संस्कृति के एक नए युग की शुरुआत होती है। भारत इस्लाम के संपर्क में आता है, भारत है इस्लाम के संपर्क में, और बाद में तेरहवीं सदी से इस्लामी शासकों का शासन आरंभ होता है। तेरहवीं सदी में नए संप्रदाय अस्तित्व में आते हैं, नए संप्रदाय के बन के आता है। भारतीय समाज एवं बहुत से संप्रदायों को एक व्यापक नाम मिलता है, हिंदू समाज एवं हिंदू धर्म। हिंदू समाज एवं हिंदू धर्म। नागरी लिपि के साथ साथ अनेक प्रादेशिक लिपियां भाषाएं भी जन्म लेती हैं। नागरी लिपि के साथ साथ अनेकों भाषा जन्म लेती है। आठवीं सदी में, आठवीं सदी से आरंभिक हिंदी का साहित्य मिलने लग जाता है। हिंदी के आदि कवि सरहपाद माने आठवीं सदी के दोहा कोश की तिब्बत से जो हस्तलिपि मिली है वह दसवीं ग्यारहवीं सदी की लिपि में लिखी गई है। नेपाल से और भारत के जैन भंडारों से भी इस काल के बहुत सारी हस्तलिपियां मिली। हस्तलिपियां मैंने हाथ से लिखी गई लिपियां। इसी काल में भारतीय आर्य भाषा परिवार की आधुनिक भाषाएं मराठी, ध्यान से सुनो, आर्य भाषा परिवार की आधुनिक भाषाएं, आर्य भाषा परिवार की आधुनिक भाषाएं मराठी, बंगला आदि जन्म ले ले रही थी। इस समय से इन भाषाओं के लेख भी मिलने लग जाते हैं। आगे देखते हैं, दक्षिण भारत के द्रविड़ भाषा परिवार की भाषाएं विशेषतः तमिल भाषा, जो दक्षिण भारत के परिवार की जो भाषाएं हैं क्या है, विशेषतः तमिल भाषा अधिक प्राचीन है। तमिल भाषा दक्षिण भारत के जो भाषा है कौन प्राचीन है, तमिल। दक्षिण भारत में तमिल, ऐसे मलयालम कन्नड़ भी है, लेकिन तमिल सबसे माने पुराना है, प्राचीन है। लेकिन इन भाषाओं के लेख भी इसी समय से मिलने लग जाते हैं। इन भाषाओं के लिए दक्षिण भारत में विकसित ब्राह्मी लिपि का कुछ स्वतंत्र विकास हो रहा था, परंतु दक्षिण भारत में नागरी लिपि का भी खूब व्यवहार था। दरअसल नागरी के आरंभिक लेख हमें विंध्य पर्वत के नीचे के दक्कन प्रदेश में ही मिलते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं द्रविड़ भाषा के परिवार है, द्रविड़ भाषा परिवार है। इसमें कन्नड़ा भी आता है, तेलुगु आता है, कोडावा आता है, एरुआ और अन्य मतलब थोड़ा थोड़ा भाषा है, तमिल, कोटा, तोडा, तेलुगु, कोया, ओलारी। यहाँ पे थोड़ा थोड़ा कुछ विशेष क्षेत्रों में भाषा वाला है, जैसे कैसे बिहार में बहुत सारा भाषा है, नहीं है, भोजपुरी है, और क्या है, मैथिली, हिंदी तो लगभग लगभग पूरा देश में ही चलता है। तो थोड़ा बहुत और भी मगही है, बंगाली भी है, बहुत सारा मतलब भाषा यहाँ पे थोड़ा थोड़ा माने मतलब भाषा क्या बोली कहिए, बोली मतलब चलता है। तो ये जो है द्राविड़ भाषा का परिवार है, ये साउथ में देखने के लिए मिलेगा, हम लोग की तरफ नहीं मिलेगा, तो अलग अलग है। खैर संवैधानिक भाषाएं हैं यहाँ पे, संवैधानिक भाषा जो संविधान में भाषा लिखा गया है, तो 22 भाषाओं का उल्लेख भारतीय संविधान के भा, भाग 17 एवं अठारहवीं आठवीं अनुसूची में अनुच्छेद 343 से तीन सौ इक्यावन में है। यहाँ पे भाग 17 में है, आठवीं अनुसूची, अनुसूची है आठवीं, और भाग जो है 17, अनुच्छेद कितना है 343 से तीन सौ इक्यावन में ये भाषा जो है 22 गो है। यहाँ पे कश्मीरी, सिंधी, पंजाबी, हिंदी, उर्दू, बंगाली, आसामी, मलयालम, गुजराती, मराठी, कन्नड़, तेलुगु, तमिल, उड़िया, संस्कृत, नेपाली, मणिपुरी, कोंकणी, बोडो, डोगरी, मैथिली, संताली, संथाली होगा, संताली लिखा गया। हिंदी और अंग्रेजी भारत की केंद्रीय आधिकारिक भाषाएं हैं, हिंदी और अंग्रेजी केंद्रीय भाषा। यहाँ पे देखते हैं, अनेक विद्वानों का मत है कि दक्षिण भारत में नागरी लिपि का प्राचीनतम लेख राष्ट्रकूट राजा दंती दुर्ग का समा समागढ़ दान पत्र सात सौ चौवन ईस्वी है। दंती दुर्ग ने ही राष्ट्रकूट शासन की नींव डाली थी। ये राष्ट्रकूट शासक मूलतः कर्नाटक के रहने वाले थे और इसकी माने इनकी मातृभाषा कन्नड़ थी, परंतु ये खानदेश विदर्भ में बस गए थे। दंती दुर्ग के बाद इसका चाचा कृष्ण प्रथम राष्ट्रकूटों की गद्दी पर बैठा। इसी कृष्ण के शासनकाल में एलोरा, प्राचीन एलापुर, वेलूर वेरूल में अनुपम, यहाँ एलोरा के गुफा भी है महाराष्ट्र में। कैलाश मंदिर पहाड़ को फटकर बनाया, काट कर बनाया गया था। कृष्ण के कुछ लेख भी मिले हैं। नौवीं सदी में अमोघवर्ष एक प्र, प्रख्यात राष्ट्रकूट राजा हुआ। इसी अमोघवर्ष, अमोघवर्ष जो क्या हुआ, एक राजा था, राष्ट्रकूट राजा हुआ, ने राष्ट्रकूट की नई राजधानी मान्यखेट, राष्ट्रकूट की नई राजधानी मान्यखेट। और राष्ट्रकूट के राजा कौन था? अमोघवर्ष। कौन? अमोघवर्ष। तो अमोघवर्ष जो था राजा था राष्ट्रकूट के, और राष्ट्रकूट राष्ट्रकूट के जो नई राजधानी थी मान्यखेट, माने मालखेड़ कहा जाता है अब, मालखेड़ की नींव डाली। अमोघवर्ष के शासनकाल में ही जैन गणितज्ञ महावीराचार्य जैन थे, जैन, हाँ जैन गणितज्ञ थे महावीराचार्य। 850 ईस्वी ने गणित सार संग्रह की रचना की थी। गणित सार संग्रह यही है महावीराचार्य, महावीराचार्य नौवीं शताब्दी कह सकते हैं या 850, 850 मतलब हुआ नौवीं शताब्दी है ना। आगे देखते हैं, ईसा की 8वीं सदी में पश्चिम महाराष्ट्र के कोंकण प्रदेश में शिलाहारों का राज्य स्थापित हो गया था। 11वीं सदी में इनकी एक शाखा का राज्य कोल्हापुर सतारा प्रदेश में भी स्थापित हो गया था। इन शिलाहारों के अनेक नागरी लेख मिले हैं। ग्यारहवीं सदी से नागरी लिपि में प्राचीन मराठी भाषा के लेख मिलने लगे हैं, मिलने लग जाते हैं। अक्षी कुलाबा जिला से शिलाहार शासक केशीदेव प्रथम का एक शिलालेख 1012 ईस्वी मिला है, जो संस्कृत मराठी भाषाओं में है और इसकी लिपि नागरी है। परंतु दिवय आगर माने रत्नागिरी जिला ताम्रपट पूर्णतः मराठी में है, जो दिवे आगर, दिवे आगर मतलब रत्नागिरी जिला, तो रत्ना जिला में जो ताम्रपत्र है वो मराठी में है। इसे मराठी का आद्य लेख माना जाता है। नागरी लिपि में लिखा गया यह ताम्रपत्र 1060 ईस्वी का है, 1060 ईस्वी का है, जो ये लिखा गया है आप लोग को मराठी नहीं नागरी लिपि में लिखा गया है, लेकिन कौन सा है ये ताम्रपत्र मराठी में लिखा गया है। इसकी भाषा मराठी है लेकिन जो इसका लिपि है नागरी लिपि है। और नागरी लिपि के जो ये मन ताम्रपत्र था 1060 ईस्वी का, 1060 ईस्वी का। कर्नाटक प्रदेश का श्रवण बेल बेलगोल स्थान जैनों का एक प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है। जैन का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल जो है श्रवण बेलगोल, कर्नाटक माने प्रदेश के श्रवण बेलगोल स्थान है जो जैन का प्रमुख या प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है। यहाँ गोमटेश्वर का भव्य पुतला खड़ा है, गोमटेश्वर का। इस स्थान से विविध भाषाओं और लिपियों का अनेक लेख मिले हैं। श्री गंग राजे सुताले कर विलय श्री गंग राजा ने पर कोटा बनवाया। एक अन्य नागरी लेख में लिखा है कि श्री चाउंड राजे करवीय ले ये लेख दक्षिण भारत शैली की नागरी लिपि में है।
देवगिरी, देवगिरी की यादव राजाओं की नागरी लिपि में बहुत सारे लेख मिलते हैं। जो देवगिरी के यादव राजा, अभी भी देवगिरी के इतिहास में ज़्यादातर यादव वंश का ही नाम है यादव। मैंने अभी भी अब तो सब भारत में जितने भी किला है, महल है, सब ऐसे ही अपना कर्म पे आंसू बहा रहा है। एक तरह से उसको मरम्मत भी लोग नहीं करा रहा है, ना, ना निगरानी या ना देखभाल कर रहा है, छोड़ दिया है। जिसको मैंने भारत सरकार को महत्व रखना चाहिए था। ये महत्व भारत में इतना है किला और महल का, आ, इतना है यहाँ पे कि विदेश से आता यहाँ पे घूम कर देखने के लिए, यहाँ टूरिस्ट लोग आता, लेकिन उसको उस तरह का बनाया जाए तब ना, जो किसी देश में नहीं है वो हम लोग के देश में है। महल है, पेरिस का महल, तो ये महल वो महल विदेशों में है, लेकिन हम लोग का भी अपना महल है जो कि विदेश से लोग आता, राजा के जमाना के सब देखता, लेकिन वहाँ पे कोई सुरक्षा नहीं, कोई निगरानी नहीं, कोई देख रेख नहीं। उसका उस, उस जमाने का राजा का जो भी व्यवस्था है, थोड़ा बहुत तलवार या जो भी भाला, जो भी उस समय का अस्तित्व जो था, थोड़ा बहुत संग्रहालय जैसा थोड़ा बहुत बना के वहाँ पे उसको मरम्मत करके, देख रेख करके, निगरानी करके किया जाए तो बहुत सारा अच्छा अच्छा चीज़ है बिहार में या भारत में अनेकों जगह। तो देवगिरी की यादव राजाओं के नागरी लिपि में बहुत सारे लेख मिलते हैं। यादव राजा रामचंद्र तेरहवीं सदी के ताम्रपत्र में ए और ओ की मात्राएं अक्षरों की बाईं ओर हैं। कल्याण के पश्चिमी चालुक्य नरेशों के लेख भी नागरी लिपि में है। चालुक्य राजा है। ये है जयमा विधवा विंध्यवासिनी। विंध्यवासिनी की क्या है? वीरांगना वीरमती यादव, देवगिरी यादव साम्राज्य की महारानी वीरमती की देशभक्ति और बलिदान की कहानी। अब पता ना क्या की है, मैंने खुद से अपने में तलवार मैंने डाल ली है। अब ये क्यों की है ऐसा, अब इसका इतिहास पढ़ना पड़ेगा, देखना पड़ेगा। ये देवगिरी का यादव वंश का अभी भी किला है, महल है। आगे देखते हैं, उड़ीसा मतलब कलिंग प्रदेश में ब्राह्मी की एक विशेष शैली कलिंग लिपि का अस्तित्व था, परंतु गंगवंश के कुछ शासकों के लेख नागरी लिपि में भी मिलते हैं। नागरी लिपि के लेख न केवल पश्चिम तथा पूर्व भारत से बल्कि सुदूर दक्षिण भारत से भी मिले हैं। दक्षिण भारत के पांड्य प्रदेश से राजा वरगुण के पलियम ताम्रपत्र मिले हैं। प्रथम ताम्रपत्र तमिल से शुरू होता है, परंतु इसकी दूसरी ओर नागरी लिपि जो संस्कृत में भाषा का एक लेख शुरू होता है, यह ईसा की नौवीं सदी का है। मैंने जो प्रथम जो है ये वरगुण के पलियम ताम्रपत्र जो प्रथम है तमिल में से शुरू होता है, और जो नौवीं सदी का है मैंने वो संस्कृत भाषा में मिलता है, संस्कृत भाषा में है तो नागरी लिपि।
उत्तर भारत में पहले पहल गुर्जर प्रतिहार राजाओं के लेखों में नागरी लिपि देखने को मिलता है। अनेक विद्वानों का मत है कि ये गुर्जर प्रतिहार बारह से बाहर से भारत आए थे। गुर्जर प्रतिहार थे जो बाहर से भारत में आए थे। ईसा की आठवीं सदी के पूर्वार्ध में अवंती प्रदेश में उन्होंने अपना शासन खड़ा किया और बाद में कनौज पर भी अधिकार कर लिया था। मिहिर भोज मिहिर भोज, महेंद्रपाल आदि प्रख्यात प्रतिहार शासक हुए। मिहिर भोज 840 से इक्यासी, चालीस से इक्यासी मतलब इकतालीस वर्ष की ग्वालियर प्रशस्ति नागरी लिपि संस्कृत भाषा में है। जो ग्वालियर प्रशस्ति क्या है? नागरी लिपि के संस्कृत भाषा, भाषा संस्कृत लेकिन लिपि हो गया नागरी लिपि। ये है गुर्जरेंद्र मतलब गुर्जर इंद्र, नागभट प्रतिहार, गुर्जर प्रतिहार वंश। ये उनके किला दिखाया गया है, उनके राजा को दिखाया गया है घोड़ा पे। ज़्यादातर गुर्जर लोग घोड़े पे ही, अगर आज के इतिहास में देखा जाए तो उनका चित्र घोड़ा के ऊपर ही दिखता है। धारा नागरी की परमार शासक भोज अपने विद्वान अनुरागी के लिए इतिहास के प्रसिद्ध हैं, परंतु इस शासक के बहुत कम अभिलेख मिले हैं। गुर्जर प्रतिहार के बहुत कम अभिलेख मिला है। इस राजा के बांसवाड़, बांसवाड़ा और बेतमा दान पत्र क्रमशः कोंकण विजय तथा कोंकण विजय पर्व के अवसरों पर दिए गए थे। बेतमा मतलब इंदौर के समीप है, दान पत्र एक हजार बीस ईस्वी का है। हमने उन्हीं आरंभिक नागरी लेखों की संक्षिप्त चर्चा की है। संक्षिप्त में शॉर्ट कोट में चर्चा की है, जो देश के विभिन्न भागों से मिले हैं। विभिन्न भाग से मैंने मिलता है भारत देखने के लिए, तो उधर भी है, इधर भी है, उधर भी है। बारहवीं सदी के बाद हम उत्तर भारत के सभी हिंदू शासकों को देवनागरी लिपि का इस्तेमाल करते हुए देखते हैं। बारहवीं सदी से ग्यारह सौ कुछ, जैसे बारहवीं सदी में हम लोग का अंकोर वाट का मंदिर बना था, हम लोग का नहीं मैंने बना था, कहाँ पे? कंबोडिया में बना था, मैंने इसे कंबोडिया में बना था, कंबोडिया में बना था, सूर्यवर्मन द्वितीय बनवाए थे, विष्णु मंदिर था, तो बारहवीं सदी में बना था। तो उस समय से आ, के आसपास से जो हिंदू शासक हैं ज़्यादातर अगर भारत में देखा जाए तो देवनागरी लिपि का ही इस्तेमाल करते हैं। आ, हम लोग यही देखते भी आए हैं। अभी भी किसी के यहाँ या के, के सरकार के पास या कहीं ना कहीं इतिहास में सिक्का है पुराना, तो वो सब पे नागरी लिपि ही मिलता है। हमने यह भी देखा है कि कुछ इस्लामी शासकों ने भी अपने सिक्के पर नागरी लेख अंकित किए हैं। जो इस्लामी शासक हैं भारत के, वो नागरी लिपि ही मैंने अंकित किए थे, अभी तक किसी न किसी के यहाँ मिलता है। तो ठीक है, ये आप लोग का पाठ खत्म हो गया। आप लोगों को इस पाठ से जितने भी आप लोग को ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव प्रश्न बन रहे हैं, आप लोग कोशिश कीजिए इसको बना के देखने के लिए बनाइए। ऑब्जेक्टिव तो हालांकि क्लियर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं मिलेगा, लेकिन सब्जेक्टिव के लिए लिख के देखिए इसका आप किस तरह से कितना कैसे लिख पा रहे हैं। मार दिन थापड़ बस शांत जीव। तो यहाँ पे आप लोग से रिक्वेस्ट यही है कि आप लोग इसका सब्जेक्टिव बना के देखिए। सब्जेक्टिव बनाइएगा ताकि आप लोग को कम से कम पता चलेगा कि आप कितना लिख पा रहे हैं, किस तरह से लिख रहे हैं। उसमें आप कोशिश कीजिएगा अच्छा से अच्छा लिखें ताकि सब्जेक्टिव आप लोग को नंबर दिला सकते हैं। यहाँ से ऑब्जेक्टिव तो कोई दिक्कत नहीं होगा क्योंकि पूरा का पूरा लाइन बाय लाइन पढ़ लिए हैं आप लोग। ऑब्जेक्टिव का भी क्वेश्चन आंसर लगाएगा तो वहाँ से भी कोई दिक्कत नहीं मिलेगा, हो जाएगा। तो कोशिश कीजिए आप लोग इसके जो बाद जो वीडियो हमारा आने वाला है वो छः पार्ट का, बस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब रहेगा तो आपके पास वीडियो पहुंच जाएगा। अब वीडियो को शेयर कर दीजिए सभी लोगों के पास। आइए चैनल के बारे में बता दीजिएगा अपने से जूनियर स्टूडेंट के पास, ताकि इस चैनल से तैयारी के आगे करते रहेंगे कि यहाँ playlist है तो आप लोग playlist से लाइन बाय लाइन वीडियो देख लीजिएगा, ताकि आप लोगों को जैसे पढ़िएगा अगर किताब तो किताब पढ़िएगा, हो सकता है आपका ध्यान इधर उधर रहे तो थोड़ा समय अधिक भी लग जाए, आ, आ, सब क्वेश्चन आप लोग पकड़ भी ना पाए, तो इसलिए आप लोग के लिए अच्छा ही है एक तरह का, तो आप लोग वीडियो देख के पढ़ सकते हैं। ठीक है, आप लोग मेरे अगले वीडियो का इंतजार कीजिए, यानी छः पार्ट का। हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।